मैं आपके उस कोशन का आंसर देने जा रही हूँ जो मुझसे सबसे जादा पूछा जाता है कि फिटनस के लिए मोटिवेट कैसे रहें? अचली फिटनस के लिए मोटिवेशन की जरूरत नहीं, खुद को फिट रखने के लिए अगर कुछ चाहिए तो बस तीन ये आदतें और अगर आप इन आदतों को अपना लाइफ का पार्ट बना लेंगी तो आपको आपका ड्रीम फिजीक पाने से बनाने से कोई भी नहीं र लेकिन एक बात क्लियर है कि मुझे ये बात पता है कि आज कल के टाइम में फिटनस दिखाने में नहीं बलकि इससे मेरा माइन पॉजिटिव रहता है, मेरा कॉंपिडेंस बढ़ता है और सारा काम बहुत अच्छे से हो जाता है जिससे मेरी परफॉर्मेंस इंप्रूव होन लगी है, खुद से प्यार, अपनी बॉड़ी से प्यार, अपनी लाइफ से प्यार, ये है मेरी मोटिवेशन, अगर आप कुछ बेस्ट पाना चाहते हो तो एक जुनोन होना चाहिए आपके दिमाग, आपके खोन और आपके शरीर में, सो आप लोग भी अपना रीजन धूंटो और वो कुछ भी हो सकता है, अपनी पसंद के कपड़े पहनना हो, अपने माइट और बॉड़ी को पॉजिटिव बनाना हो, बिमारियों से बचना हो या अपने रिलेशन को और बेटर करना हो, दूसरा कोशन मेरे सामने आता है, आक्चली मैं इसको कोशन नहीं बलकि बहाना बोलूँगी, वो ये कि हमारे पास ताइम नहीं है, क्यों हम अपने दुश्मन खुद बन जाते हैं, कुछ लोगों के जैसे, दिखना तो है पर उनके जैसी महनत नहीं करना चाते, जिनको करन है, वो खुद को ट्रेन करते हैं, बाकी तो बस कमप्लेन करते हैं, फिटनस को शुरू करने के लिए कोई नया दिन, महीना या साल की जरूरत नहीं, अगर आपको सच में कुछ करना है, तो उसका सही समय यही है, फिटनस के साथ आती है बहुत इंपोर्टन चीज, जिसे हम कहते हैं, क्या आपको पता है कि फूट का effect हमारे mind, calm और body पर आपकी exercise से जादा होता है, प्रोसेस फूट, junk food यह सब हमारे शरीर के लिए खतनाख है, मानती हूँ, कंट्रोल करना बहुत मुश्किल है, लेकिन self कंट्रोल करना ही हमारी life की सबसे बड़ी जीत है, अपनी food choice को बदलो, improve करो, एक साथ नहीं तो एक एक करके बदलो, और अगर एक दिन भी successfully कर लिया तो समझो आगे भी कर जाओगे, life हमें वो सब नहीं देती जो हम चुहते हैं, बलकि सिरफ वही मिलता है जिसे हम अपनी महनत से कमाते हैं, so believe in yourself, fit रहो, hit रहो, stay healthy, love you all. झाल, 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 झाल